हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक बार आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं बहुत ही सिंपल, बहुत ही कम खर्चे में इस तरह से आसान सा पापड़ बनाना रेसिपी शेयर करूँगी। सिर्फ और सिर्फ एक कप पोहा से आप सौ से भी ज़्यादा पापड़ बना सकते हो। देख सकते हो ना, यहाँ पे मसाला पापड़ मैंने बना दिया है, कितना इजीली ये निकल रहा है और बहुत ही अच्छे से बना हुआ है। टेस्ट में भी ये बहुत ही लाजवाब है। तो देख सकते हो मैं किस तरह से ये निकाल रही हूँ, बहुत ही ईजीली। और इसमें बहुत सारा मसाला ऐड किया हुआ है और बहुत ही टेस्टी बना हुआ है और बहुत ही कम खर्चे में जो आपके घर पर अवेलेबल है सिर्फ उसी से मैंने ये पापड़ बनाया हुआ है। मैंने एक्स्ट्रा कुछ भी बाहर से नहीं ख़रीदा था, सिर्फ पोहा चाहिए हमें एक कप और ये बहुत ही कम खर्चे में रेडी हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इस तरह से पापड़ आप इसे साल भर तक स्टोर करके रख सकते हो। तो मैंने सिर्फ एक कप से बनाया है सौ पापड़। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप पोहा लिया हुआ है। मैंने कुछ ज़्यादा बड़ा कप नहीं नहीं लिया है, नॉर्मल वाला जो स्मॉल कप होता है उसी में मैंने एक कप पोहा लिया है। तो पहले तो हमें इसे अच्छे से धो के लेना है। पोहा को हमेशा पहले धो के ले लीजिएगा यूज़ करने से पहले। तो इसे मैं जस्ट एक दो बार अच्छे से इस तरह से धोकर ले लूँगी। तो यहाँ पर मैंने धोकर रेडी किया हुआ है। अब मैं क्या करूँगी, एक कप पोहा में सेम एक कप जितना पानी ऐड करके भिगा दूँगी। एक पाँच से दस मिनट तक पानी ऐड करके भिगा देना है और ये जल्दी से भी बन जाता है। आपको कुछ ओवरनाइट वगैरह सोक करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ इसे मैं पाँच मिनट या आपको ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट तक इसे सोक करके रखना है। उससे क्या होगा, बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो ये पानी पूरा सोक करके लिया हुआ है, इसमें पानी है ही नहीं, मतलब पानी एक दस मिनट में पानी अच्छे से सोख हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसे मिक्सी जार में डाल के एकदम फाइन पेस्ट करना है। ये ऑलरेडी सोख किया हुआ तो एकदम जल्दी से पेस्ट हो जाता है इसमें। अब इसमें मैंने क्या किया, पेस्ट करते समय एक कप जितना पानी ऐड किया था। तो याद रखिएगा, एक कप पोहा लिया हुआ था, एक कप सोक करने के लिए भिगाने के लिए रख दिया था और पीसने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप पानी ऐड किया था। टोटल हमें पाँच कप जितना पानी चाहिए। तो आप पानी का मेजरमेंट ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर मैंने पोहा को अच्छे से फाइन पेस्ट करके लिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना फाइनली पेस्ट हो गया ये पोहा। तो यहाँ पर हो गया अच्छे से फाइन पेस्ट। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो मैंने एक कप पीसते टाइम लिया था, एक कप भिगाते टाइम लिया था। अब हम यहाँ पे तीन कप जितना पानी ऐड करना है।
तो टोटल हमें चाहिए पाँच कप पानी। तो यहाँ पर मैंने तीन कप जितना पानी ऐड किया हुआ है। तो इस तरह से मिक्स करके लेना है। आप पहले चाहिए तो धीरे धीरे एक एक कप पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स करके लीजिएगा। तो हमने जो ग्राइंड किया था उसको और ये जो तीन कप पानी, आप तीन कप एक साथ में डाल सकते हो या धीरे धीरे इस तरह से मिक्स करके लेना है। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से तीनों कप पानी डाल के इस तरह से मिक्स करके लेना है। तो अगर आपको मिक्सी जार में थोड़ा ठीक लगे तो उसी में आप थोड़ा ज़्यादा पानी भी ऐड कर सकते हो, उसमें भी आप दो कप पानी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से ये सब मिक्स कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हो कितने अच्छे से मिक्स हो गया ये बहुत ही। अब इसमें हमें ऐड करना है मसाला। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी करी लीव्स। तो आप ढेर सारा करी लीव्स ऐड कर दीजिए। करी लीव्स ऐड करने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर आपको नहीं चाहिए तो आप स्किप भी कर सकते हो, बट करी लीव्स अगर है आपके पास तो आप ढेर सारा ऐड कर दीजिए। अब मैं इसके साथ में ऐड करूँगी ब्लैक पेपर पाउडर। तो यहाँ पर मैं ऐड कर दी हूँ ब्लैक पेपर पाउडर, ये तीखे के लिए ऐड कर रही हूँ। इसमें रेड चिली पाउडर या ग्रीन चिली पेस्ट ऐड कर सकते हो, but black pepper powder add करने से ये पापड़ का मज़ा ही कुछ अलग आता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ब्लैक पेपर पाउडर ऐड किया है। अब हमें ऐड करना है स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर मैं अच्छे से नमक ऐड करके ले रही हूँ। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसे मिक्स करके लेना है। बहुत ही इजीली ये बन जाता है और बहुत ही टेस्टी भी रेसिपी है। इसमें जल्दी से भी बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जस्ट एक कप पोहा और कुछ टाइम भी नहीं लगता है। Just with in fifteen twenty minutes में ये बन के रेडी हो जाता है। अब मैं इसमें क्या करूँगी, सोडा ऐड करूँगी। बहुत ही कम सोडा ऐड किया है, एक पिंच जितना सोडा ऐड किया है। अगर आपको स्किप करना चाहे तो स्किप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने सोडा थोड़ा सा ऐड किया है। इसके साथ आप जीरा, अजवाइन ये सारी चीज़ें ऐड कर सकते हो। अब मैं इन सबको अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। ये जो मसाला हमने ऐड किया ना, ये और इस सबको अच्छे से मिक्स करके ले लेना है। पहले इसी तरह से मिक्स करना है, उसके बाद ही आपको गैस स्टोव में रखना है। तो डायरेक्टली मत रखिएगा, फिर ये जल्दी ठीक हो जाएगा तो मसाला अच्छे से ये मिल नहीं जाएगा। तो इसके लिए पहले इसी तरह से मैं ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं गैस को एक लो फ्लेम में रख के इस तरह से हिला दूँगी ताकि नीचे ना जले और ये ठीक हो जाए। तो इस तरह से हिलाते हिलाते हमें ठीक होने तक इस तरह से मिक्स करके लेना है। तो लो फ्लेम में रखना है। पोहा वैसे कुछ हमें बॉईल पकने के लिए तो नहीं छोड़ना है, जल्दी से हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसे जस्ट लो फ्लेम में रख के इस तरह से मिक्स कर देना है ये ठीक होने तक।
तो ये हो रहा है, अभी भी धूप चालू है। अगर आपके घर में धूप नहीं है तो आप फ़ैन के यहाँ पे भी इसे सुखाकर ये पापड़ को बना सकते हो। धूप की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये इतना पतला बनता है कि बिना धूप का भी ये तीन से चार घंटे में सूख जाता है ये पापड़। तो यहाँ पे आप देख सक रहे हो ना कि कितना ऐसे ये थिक होते जा रहा है। ये कलर ब्लैक पेपर के वजह से आया है, तो अगर आप रेड चिली पाउडर ऐड करोगे तो शायद रेड कलर आ जाएगा। ग्रीन चिली पेस्ट से तो इतना कुछ कलर नहीं आएगा, बट ब्लैक पेपर पाउडर की वजह से इस तरह से कलर आया है, नहीं तो ये वाइट रहेगा। तो इतना अभी देख सकते हो ये थिक हो रहा है, इसे और थोड़ा सा बॉईल करना है। तो यहाँ पर ये हो गया ऑलमोस्ट, तो इसे और थोड़ा सा बॉईल करके मैं गैस को ऑफ कर दूँगी। तो इसे इतना सा रहने देना है बस। तो यहाँ पर अभी हो गया है, ये इतना थिक हो गया, आप यहाँ पर देख सकते हो। इस तरह से चम्मच से पापड़ बना लेना है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कि कैसे पापड़ बना लेना है। जस्ट मैंने इसमें एक से आधा चम्मच जितना ऐड कर रही हूँ, तो आप देख सकते हो जस्ट इतना सा ही इस तरह से राउंड शेप देना है आपको पापड़ में। पतला, एकदम पतला बना लेना है, ये बहुत इजीली निकल जाता है। तो इतना मैं पतला सिर्फ एक एक चम्मच से इस तरह से बना कर ले रही हूँ। एक हंड्रेड पापड़ आप आराम से इजीली बना पाओगे सिर्फ एक कप पोहा से। तो यहाँ पे सिर्फ इतना पतला पतला हमें बना कर लेना है और इसे धूप में या फिर फ़ैन के नीचे तीन से चार घंटे तक बस सुखाने देना है। तो यहाँ पर मैंने इतना सब बना कर ले लिया है। तो अब मैं क्या करूँगी, इसे सुखाने के लिए रख दूँगी। मेरे यहाँ पर धूप था तो मैंने धूप में सुखाने के लिए रख दिया था जस्ट एक तीन से चार घंटे के लिए। तब मैं तीन से चार घंटे बाद आपको दिखाऊंगी। देख सकते हो ये कितना इजीली सूख गया है और देखो कैसे निकल रहा है, कितना इजीली निकल रहा है। कुछ भी आपको प्रेस वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसानी से कोई भी इसे निकाल पाएगा। मसाला सब बहुत अच्छे से मिल गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना इजीली मैं इसे निकाल रही हूँ। इसमें आपको फ्राई करके भी दिखा दूंगी मैं आपको। तो इसमें आप और मसाला ऐड करोगे तो और भी अच्छा लगेगा। या प्लास्टिक के ऊपर ही डालिएगा इस तरह से, कोई कपड़े में डालोगे तो इतने आसानी से नहीं आएगा क्योंकि ये बहुत ही पतला है ना, तो कपड़े के ऊपर बहुत आसानी से निकाल नहीं पाओगे। इसके लिए प्लास्टिक पे अगर आप इस तरह से स्प्रेड करोगे तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। सिर्फ मैंने एक एक चम्मच डाल के इस तरह से पापड़ बनाकर रेडी किया हुआ है। देख सकते हो कितना इजीली मसाला पापड़ बन के रेडी हो गया है। तो अब मैं इसे फ्राई करके आपको दिखाऊंगी। तो इसी तरह से मैं सारा निकाल कर रेडी करके स्टोर करके रख दूंगी। मैं तो पूरा साल भर के लिए बना कर लेती हूँ। इस तरह से मैं बहुत सारा पापड़ बना कर रेडी की हूँ अलग-अलग, तो इसे भी मैं बहुत सारा बनाकर स्टोर करने, करने के लिए रख दूँगी।
अब मैंने इसे फ्राई करके लिया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हो कितना क्रिस्पी बना हुआ है वो पापड़ फ्राई करने के बाद। मैं यहाँ पे आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि कैसे क्रिस्पी बना हुआ है। तो इसके कलर ब्लैक पेपर का कलर आया है और कितना क्रिस्पी बना हुआ है, इतना पतला है तो इसके लिए बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है। इस, इसीलिए मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि आप भी जान सके कि ये कितना क्रिस्पीली पापड़ बना हुआ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और ये वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends.